एरवाई एरवाई चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? एक दो तीन।
रज़ा के अब्बा रहमत खान मुगल बादशाह अकबर के शाही दर्जी है। रज़ा अब्बा के साथ बादशाह के नए कपड़े पहुँचाने महल गया। तब उसे पता चला कि बादशाह कपड़ों के मामले में जरा नखरेले है। मुगल काल के भारत में रज़ा की होशियारी की प्यारी सी कहानी। कहानी का शीर्षक है Rajaa aur badshah। लेखक Subhadra Sen Gupta. चित्र बनाए हैं Tapas Guha और Hindi में अनुवाद किया है Manisha Chaudhry. ये Pratham Books पब्लिकेशन की पेशकश है। आज का दिन बड़ा खास था। रज़ा ने अपने सबसे बढ़िया कपड़े पहने हुए थे। आज उसकी मुलाकात एक बड़ी आला हस्ती से होने वाली थी, बादशाह जलालुद्दीन अकबर से, मुगल सल्तनत के महान सम्राट। रज़ा के अब्बा रहमत खान भी कोई छोटे मोटे आदमी नहीं थे, वो बादशाह के शाही दर्जी थे। बादशाह उन्हीं के हाथ के अंगरखे पहनना पसंद करते थे। जी हाँ, चुस्त चूड़ीदार पैजामा और ढीला कोटनुमा कुर्ता जिसे अंगरखा कहते हैं, यही थी बादशाह की पसंद की पोशाक। आज सुबह रज़ा और उसके अब्बा फतेहपुर सिकरी के महल जा रहे थे। बादशाह के गर्मी के मौसम के अंगरखे उन्हें दिखलाने थे। कपड़ों के मामले में राजा साहब काफी नखरेले थे। रहमत खान ने बड़ी मेहनत से अंगरखे बनाए थे। देर रात तक कटाई और सिलाई करी थी। रज़ा ने भी उनका हाथ बटाया था। सबसे बारीक सुई और बेहतरीन रेशम के धागे से महीन टाके लगाए थे। बसंत की खिली धूप में चारों ओर फूल हंस रहे थे। कबूतरों की गुटरगू सुनते हुए दोनों फतेहपुर सिकरी के महल पर पहुँचे। भाले लिए दो पहरेदार फाटक पर तैनात थे। मैं हूँ रहमत खान, जहाँपनाह का दर्जी, उनके अंगरखों के नए जोड़े लाया हूँ, रज़ा के अब्बा ने कहा। बड़ी मूछों वाले पहरेदार ने भवे सिकोड़ी, क्या बादशाह को मालूम है कि तुम आने वाले हो? जी हुजूर, उन्होंने खुद नमूने पसंद किए थे। यही ठहरो, मैं शाही खिदमतगार को बुलाता हूँ। पहरेदार ने अंदर का रुख किया। पहरेदार एक और आदमी को लेकर आया जिसे देखकर रहमत ने झुककर सलाम किया। गर्मी के कपड़े लाया हूँ धनी जी। अच्छा, आओ मेरे साथ। महाराज अभी सोने के कमरे में है, शाही दरबार में जाने से पहले तुमसे मिलेंगे।
ये कौन है अब्बू? रजा फुसफुसाया। धनी सिंह ख्वाबगाह में काम करते हैं। ख्वाबगाह? बादशाह का निजी महल, जहाँ उनकी बैठक और सोने का कमरा है। काफ़ी लंबा रास्ता था। रजा ने चारों तरफ़ देखा तो उसकी आँखें आश्चर्य से खुली की खुली रह गई। मुगलों के महल कितने सुंदर थे। पतले नक्काशीदार खंबे और मेहराब सब लाल रंग के बालुकाश्म से बने हुए। कहीं कहीं पर फुलवारी वाले बगीचे, जिनमें कमलों से सजे तालाब और झिलमिलाते फव्वारे नज़र आ रहे थे। रजा ने मन से सोचा कि जन्नत ऐसी ही होती होगी। बादशाह के कमरे के दरवाजे पर इंतज़ार करते हुए रजा ने धनी सिंह को ध्यान से देखा। दर्जी का बेटा होने के नाते सबसे पहले कपड़ों पर नज़र टिकी। लाल और सफ़ेद, फूलदार सूती अंगरखा और सफ़ेद चूड़ीदार। धनी सिंह की नागरा की जूतियों की नोक अंदर की तरफ़ उमेठी हुई थी। उनकी कमर पर कपड़े की पट्टी बंधी हुई थी, जिसे पटका कहा जाता है। पर रजा को सबसे ज़्यादा पसंद उनकी चटक लाल रंग की पगड़ी आई, जिस पर सफ़ेद और पीले चौरस और बुनकियों का नमूना था। आपकी पगड़ी बड़ी अच्छी है धनी जी, वो बोला, बड़ा सुंदर नमूना है। शुक्रिया, मैं राजपूत हूँ और इस नमूने को मेरे देश में बांधनी कहते हैं। कमरे में घुसते हुए रजा का दिल ज़ोर से धड़क रहा था। मेहराबदार दरवाजों से धूप अंदर आ रही थी। नगीनों के रंगों वाला मोटा रेशमी पर्शियन कालीन उसकी रोशनी में रंग बिखेर रहा था। कमरे में एक खूबसूरत नक्काशीदार पलंग और दो बड़ी सुंदर कुर्सियाँ थी। कम ऊँचे पलंग पर रेशमी और सुनहरी गद्दियाँ पड़ी थी। पर्दे भी रेशमी थे। रजा ने झुककर सलाम किया और फिर अपने बादशाह की तरफ़ देखा। एक खिदमतगार हाथ में डिब्बा लिए खड़ा था और अकबर उसमें से गहने चुन रहे थे। कद में बहुत लंबे नहीं थे, पर उनके एक तलवारबाज के जैसे चौड़े कंधे थे। बड़ी बड़ी थोड़ी तिरछी आँखें, नीचे की ओर मुड़ी मूछे और होठों पर ऊपर एक छोटा सा तिल था। उनके आने की आहट पाते ही अकबर पलटकर मुस्कुराए। आओ रहमत, अंगर खिलाए हो। और ये लड़का कौन है तुम्हारे साथ? मेरा बेटा रजा हुजूर। क्या तुम भी सिलाई जानते हो रजा?
सीख रहा हूँ हुजूर, रजा ने घबराया सा जवाब दिया। पर कपड़ा काटने में अभी भी गलती हो जाती है। सीख जाओगे, तुम्हारे अब्बा सिखला देंगे तुम्हें, अकबर प्यार से बोले। रहमत ने पोटली खोली और अंगरखे पलंग पर सजा दिए। बेहतरीन मलमल से बने हुए थे और बड़ी बारीक कढ़ाई थी। सभी गर्मी के हल्के रंगों में थे। नींबुई, आसमानी, धानी, हल्का जामनी और झकाझक सफ़ेद। रजा जानता था कि बादशाह का पसंदीदा रंग सफ़ेद था। रहमत ने अकबर को एक सफ़ेद अंगरखा पहनने में मदद करी। धनी सिंह एक बड़ा सा आईना ले आए और राजा के सामने लेकर खड़े हो गए। हम्म कढ़ाई अच्छी है और पहनने में भी आरामदेह है, अकबर खुश होकर बोले। अब जरा पटका बांधो, देखे कैसे लगता है। रहमत ने कई पटके उठाए और अकबर की कमर पर एक आसमानी रंग का पटका ऐसे बांधा कि झालरदार सिरे आगे की तरफ़ लटके। नहीं, अकबर अनक कर बोले, ज़्यादा हल्का रंग है, हमें जरा शौक रंग चाहिए। रजा और उसके अब्बा ने एक के बाद एक कई पटके बांधकर दिखाए, हरा और पीला, नारंगी और जामनी, पर अकबर को कोई भी न सुहाया। हमें ये रंग जच नहीं रहे रहमत, अकबर जरा तुनक कर बोले। रजा ने देखा कि अब्बा के माथे पर परेशानी झलक रही थी। हाय, अगर बादशाह सलामत को पटके पसंद नहीं आए तो क्या वे सारे कपड़े लौटा देंगे? मुझे फौरन कुछ करना होगा, उसने सोचा। उसने यहाँ वहाँ नज़र दौड़ाई और अनायास बोल पड़ा, हुजूर, क्या आप चटक लाल पर सफ़ेद और पीली बुनकियों वाला देखना पसंद करेंगे? कैसा लाल रंग? अकबर हुंकार कर बोले, दिखाओ हमें। रजा ने धनी सिंह की पगड़ी की ओर इशारा किया, वैसा लाल? हम्म। अकबर ने धनी सिंह के मूछों वाले चेहरे को घूर कर देखा और कहा, ठीक है, देखते हैं। रजा ने लपक कर धनी सिंह की पगड़ी थामी, उसके लपेटे सीधे करके अकबर की कमर पर बाँध दी। जब तक अकबर आड़े टेढ़े होकर अपने आप को आईने में निहार रहे थे, वो सांस रोके खड़ा रहा। उसने देखा कि धनी सिंह मुस्कुरा रहे हैं। शायद उन्हें ये देखकर हँसी आ रही थी कि राजा साहब ने उनकी पगड़ी का पटका बना दिया था। ये रंग हमें पसंद आया और नमूना भी बिल्कुल अलग है, आखिरकार अकबर ने फरमाया। बांधनी हुजूर राजपूतों के देश से है, रजा का जवाब हाजिर था। अच्छा, राजपूत, जैसे हमारी महारानी जोधाबाई, अकबर मुस्कुराए।
धनी, रहमत को अंगरखों और पटकों की कीमत अदा कर दो, हमें सारे चाहिए। हुजूर, रजा संभल कर बोला, धनी जी को पगड़ी की ज़रूरत पड़ेगी, हमने उनकी वाली तो ले ली है। उन्हें एक पटका दे दो। <laughs> अकबर ज़ोर से हंसे। वो धूले से नीले रंग वाला, उनकी पगड़ी तो अब हमने रख ली है। कैसी लगी रजा की ये कहानी? अब देखते हैं इतिहास के कुछ रोचक तथ्य। रजा बादशाह अकबर के शासनकाल में अब से 400 साल पहले रहता था। अकबर मुगल राजवंश का सबसे महान राजा था। वो एक प्रसिद्ध योद्धा भी था। उसे नए नमूनों के कपड़े पहनने का बहुत शौक था। वो पतंगबाजी और आम खाने का भी शौकीन था। बाबर मुगल राजवंश का संस्थापक, काबुल का राजा था। उसने 1526 में भारत पर आक्रमण किया और दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में हरा दिया। अकबर बाबर का पोता था। वो भी एक बड़ा कामयाब सेनापति था और अपने उनचास साल के शासनकाल में एक भी लड़ाई नहीं हारा। दो मुगल बादशाहों ने नए शहर बनवाए। अकबर ने आगरा के पास फतेहपुर सिकरी बनवाया और शाहजहां ने दिल्ली में शाहजहानाबाद। फतेहपुर सिकरी आज वीरान पड़ा है, पर शाहजहानाबाद आज पुरानी दिल्ली कहलाता है। इसमें आज भी लोग रहते हैं और वहाँ ज़िंदगी की चहल पहल बरकरार है। शाहजहां का मशहूर मयूर सिंहासन, पिकॉक थ्रोन, एक चौकोर चपटा आसन था। उसके हर कोने पर पतले खंबे थे जो बेशकीमती नगीनों से सजे हुए थे। आसन के ऊपर एक छत्र था जिसके ऊपर नगीनों से जड़ी मोर की आकृति थी। बादशाह इस छत्र के नीचे रेशमी गद्दियों की टेक लेकर बैठा करता था। कई मुगल राजकुमारियाँ बहुत पढ़ी लिखी थी। गुलबदन बेगम ने अपने पिता बाबर की जीवनी लिखी। शाहजहां की बेटी जहां आरा शायर थी। मुगलों के महलों में कई रसोई घर थे। हर रसोई घर से बादशाह के लिए खाना भेजा जाता। ज़ाहिर है कि जब बादशाह सलामत खाने बैठते तो वे तीस किस्म के लजीज चीज़ों में से अपनी पसंद की चीज़ खाते। ओहो, मुँह में पानी भर आता है मुगलाई खाने का नाम आने पर। बिरयानी, पुलाव, कलिया, कुरमा, ये सब पकवान मुगलई रसोई घरों से ही निकल कर आए हैं।
आ, कहानी खत्म मुझे और एक सुननी है उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा। आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर। एरवाई एरवाई।